नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है AYfi online classes के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आपके लिए नई भर्ती अपडेट आपकी आ चुकी है, जिसमें आरपीएससी के अंतर्गत ये न्यू वैकेंसी आपकी निकाली गई है, जिसमें हॉस्पिटल केयर टेकर भर्ती 2022 के नाम से आपका नोटिफिकेशन निकाला गया है। नोटिफिकेशन 2022 इसमें आपका निकाला गया है, जिसमें पूरा इसमें योग्यता क्या रहेगी, आयु, आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसमें क्या मांगी गई है, सिलेक्शन प्रोसेस प्रोसेस आपका इसमें क्या रहने वाला है, सभी कुछ इस वीडियो के माध्यम से पूरा देखेंगे। संपूर्ण जानकारी इसमें पोस्ट आपकी इसमें टोटल नंबर पोस्ट आपकी जो हैं आपकी इसमें रहने वाली हैं पचपन पोस्ट आपकी इसमें रहेंगी। पचपन पदों पर इस वैकेंसी को निकाला गया है आरपीएससी के अंतर्गत केयर टेकर के लिए अंदर। चलिए दोस्तों, नोटिफिकेशन की ओर चलते हैं। नोटिफिकेशन क्या दिया है सारी जानकारी आपके लिए इस वीडियो के माध्यम से पूरा करेंगे। ये आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया था राजस्थान लोक सेवा आयोग के द्वारा तेईस पाँच दो हज़ार बाईस को इसे विज्ञप्ति को विस्तृत इसको निकाला गया है, जिसमें चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवा विभाग के अंतर्गत इसमें वैकेंसी निकाली गई है गैर टीएसपी क्षेत्र और आपके लिए जो टीएसपी क्षेत्र वाले को सभी के लिए इसमें वैकेंसी आपकी रहने वाली है, जिसमें आपकी इसके अंतर्गत हॉस्पिटल केयर टेकर के अंतर्गत कुल पद हैं आपके पचपन पदों पर इस भर्ती को निकाला गया है, जिसका ऑनलाइन आवेदन आपके आमंत्रित इसमें किए जाएंगे, जिसके बारे में हम विस्तृत रूप से जानेंगे कब से आपके फॉर्म भरना स्टार्ट होंगे। यदि हम पदों की बात करें तो ये पद इसमें स्थायी आपके पद रहने वाले हैं, इसमें आपका स्थायी पद रहेंगे। इसके अंदर सबसे पहले हम बात करते हैं नंबर ऑफ पोस्ट आपकी category wise S C, S T, B C, M B C और ई डब्ल्यू एस के हिसाब से इसमें दे रखी हैं। इसमें है हॉस्पिटल केयर टेकर के अंदर नॉन टी एस पी क्षेत्र वालों के लिए हैं, इसमें पचास पद आपके रहने वाले हैं। नंबर ऑफ पोस्ट ने पचास, जिसे कैटेगरी के हिसाब से आपका बांट रखा है। साथ ही इसमें बात करते हैं दूसरे नंबर पर है हॉस्पिटल केयर टेकर के टीएसपी क्षेत्र वालों के लिए, तो टीएसपी क्षेत्र वाले हैं उनके लिए नंबर ऑफ पोस्ट है पाँच आपकी इसमें दी गई हैं। आगे इसमें देखते हैं विशेष नोट आपके लिए इसमें दिया गया है, जिसमें आपके टीएसपी में इसमें विशेष रूप से दिया गया है, जिसमें टीएसपी क्षेत्र के अभ्यर्थी जो गैर टीएसपी क्षेत्र की रिक्तियों के विरुद्ध भी आवेदन कर सकते हैं, ये आपके लिए छूट दी गई है, जिसमें इसलिए इसमें विशेष रूप से ध्यान देना है। टीएसपी क्षेत्र के निवासी अभ्यर्थी टीएसपी क्षेत्र एवं गैर टीएसपी क्षेत्र के पदों के संबंध में अपनी प्राथमिकता क्रम आवश्यक रूप से ऑनलाइन आवेदन में भरें, अन्यथा उन्हें टीएसपी क्षेत्र हेतु आरक्षित पदों के विरुद्ध लाभ देना ही होगा। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है उन विद्यार्थियों को। अब नेक्स्ट इसमें बात करते हैं शैक्षणिक योग्यता के बारे में। जो शैक्षणिक योग्यता है वह आपकी रहने वाली है graduate from a university by law in India, यानी कि आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए। और साथ ही दूसरे नंबर पर पॉइंट आपका दिया हुआ है एमबीए या पीजीडी टू ईयर रेगुलर कोर्स आपको होना चाहिए इन हॉस्पिटल मैनेजमेंट या हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन या फिर आपका हॉस्पिटल या and health care management from recognise institute और its equivalent recognise by state of government के हिसाब से इसमें होना चाहिए। आपका ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन को आप नोटिफिकेशन में पूरा विस्तार से देख लें, इसमें आपके मेडिकल के संबंधित आपका इसमें दिया गया है कि आपसे मांगा गया है। साथ ही सेकंड नंबर पॉइंट दे रखा वर्किंग नॉलेज इन hindi, आपके लिए hindi में आपकी नॉलेज होनी चाहिए और साथ ही राजस्थान कल्चर के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। दूसरे नंबर पॉइंट है शैक्षणिक अर्हता एवं संबंधित प्रावधान के संबंधित इसमें इसमें दिया गया है जो अंतिम वर्ष की परीक्षा में सम्मिलित हुआ जो या फिर सम्मिलित होने वाला विद्यार्थी है वह भी इसमें आवेदन कर सकता है, लेकिन उसको साक्षात्कार साक्षात्कार से पूर्व शैक्षणिक अर्हता अर्जित करने का सबूत देना होगा। जब आपका ये साक्षात्कार आपसे लिया जाएगा इंटरव्यू या उससे पहले आपको यानी कि पास होने का सबूत आपको इसमें देना होगा। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें वेतन पे मैट्रिक्स लेवल के संबंधित बात करें तो इसमें L matrix level L eleven रहने वाला है, जिसमें ग्रेड पे आपका बयालीस से, से आपका रहने वाला काफ़ी अच्छा ग्रेड पे है, आपकी इसमें सैलरी भी काफ़ी अच्छी रहने वाली है। आयु सीमा की बात करें तो एक एक दो हज़ार तेईस को आधार मानकर न्यूनतम आयु आपकी अठारह वर्ष कंप्लीट होनी चाहिए, अधिकतम आपकी चालीस वर्ष होनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ये आपको ध्यान रखना है, अठारह से चालीस वर्ष के विद्यार्थी इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। एक एक दो हज़ार तेईस को आधार मान के इसमें माना गया। ये आपके एज रिलैक्सेशन के बारे में इसमें दिया गया, आप देख सकते हैं इसमें सभी राजस्थान की वैकेंसी में समान रहता है, जिसमें आपके पाँच तीन पाँच पाँच दस वर्ष आपकी जो आयु में छूट दी गई है वो आपको इसमें मिलने वाली है। चयन प्रक्रिया की बात करें तो इसमें अभ्यर्थियों का चयन साक्षात्कार के माध्यम से किया जाएगा। फर्स्टली आपको इंटरव्यू के माध्यम से इसमें चयन किया जाएगा। यदि विज्ञापन के आधार पर ये शर्त दी गई है, यदि विज्ञापन के आधार पर प्राप्त आवेदन पत्रों की संख्या अधिक होगी तो आयोग समीक्षा परीक्षा आयोजित कर अभ्यर्थियों की संख्या यथोचित सीमा तक कम कर सकता है। यदि अगर फॉर्म यानी कि विद्यार्थी जो फॉर्म है ज़्यादा होते हैं तो उसमें आपके एग्जाम भी लिया जा सकता है। ये आपके विशेष रूप से इसमें लिखा गया है। परीक्षा स्थान वहाँ आपको जो यदि लगेगा तो उसका यथा समय आपको सूचित कर दिया जाएगा। साथ ही समीक्षा परीक्षा योजना पाठ्यक्रम आपका भी ये है, इसमें जो अगर आपका टेस्ट होता है तो इसमें आपका ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। आवेदन तिथि इंपॉर्टेंट है, आवेदन आपके कब से स्टार्ट हो रहे हैं, तीस पाँच दो हज़ार बाईस से ये आपका आवेदन स्टार्ट हो जाएंगे। लास्ट डेट है उनतीस छः दो हज़ार बाईस रात्रि बारह बजे तक आप अपना अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म। तो आप शीघ्र ही तीस तारीख से अपने फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे, तो आप जितना जल्दी उसमें फॉर्म को अप्लाई कर दें। आवेदन प्रक्रिया की बात करें तो इसमें आपके लिए आवेदन प्रक्रिया के लिए आपकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है ये R P S C dot Rajasthan dot government dot in पर जाकर भी आप अपना ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, या फिर आप S S U I D के माध्यम से भी आप अपना ऑनलाइन आवेदन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आपके लिए वैकेंसी संबंधित जो मैंने आपके कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपके लिए इस वीडियो के माध्यम से पूरा करा है। इसमें केयर टेकर के अंतर्गत राजस्थान के अंतर्गत ये वैकेंसी निकली है, जिसमें पदों को आपको ध्यान रखना है, पचपन पदों पर इस वैकेंसी को निकाला गया और ये आपकी स्थायी रहने वाली है। तो दोस्तों ये थी आपकी नई अपडेट वैकेंसी संबंधित। तो जो जो विद्यार्थी इस चैनल पर अभी नए अपडेट हुए हैं वो उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी प्रकार का वीडियो आपके लिए इस चैनल पर मिलता है। एजुकेशन से संबंधित आपकी सभी जानकारी इस चैनल के माध्यम से प्राप्त होती हैं, जिससे आपके जो भी नोटिफिकेशन होगा उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। और वीडियो को जितना हो सके शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं इसी प्रकार नेक्स्ट अपडेट के साथ। धन्यवाद।